हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं टीएस ग्रेवाल के कुछ और practical question. आपका जो चैप्टर चल रहा था cash book का चल रहा था, तो cash book का क्वेश्चन नंबर वन और बेसिक फॉर्मेट हमने आपको पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर बता दिया था। यदि आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें सारी बेसिक बातें बताई गई थी और एक practical question भी कराया गया था। तो नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है इमरान और आप सभी लोगों का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल COMMERCE ki DUNIYA में दिल से स्वागत करता हूं। तो चलिए आज देखते हैं हम लोग cash book का क्वेश्चन नंबर टू, जो कि आपकी practical question में से है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो लेक्चर को क्वेश्चन नंबर टू के साथ। इससे पहले आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो चुका है। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। प्रिपेयर सिंपल cash book. हमें एक सिंपल cash book बनानी है फ्रॉम द फॉलोइंग ट्रांजैक्शन, जो नीचे ट्रांजैक्शन दी गई है उसकी, ऑफ सुरेश दिल्ली, यानी कि ये ट्रांजैक्शन दी गई है ये सुरेश की है जो कि दिल्ली का रहने वाला है। इसकी कुछ ट्रांजैक्शन है पूरे मंथ की, इसे हमें प्रिपेयर करना है cash book के अंदर, ठीक है ना। तो हमें एक cash book बनानी है इन ट्रांजैक्शन के साथ। अब चलिए देखते हैं पहली एंट्री क्या है। 2019 में फर्स्ट अप्रैल को क्या हुआ है, Suresh commenced business with cash eighty thousand rupees, यानी कि सुरेश ने बिजनेस को स्टार्ट करा है अस्सी हजार रुपए से। तो भैया अस्सी हजार रुपए से अगर बिजनेस को स्टार्ट किया गया है तो इसकी जर्नल एंट्री क्या बनेगी। जर्नल एंट्री सबको याद होती है, बच्चे बच्चे को, क्योंकि पहली एंट्री तो बहुत ही कॉमन होती है हर क्वेश्चन के अंदर। वो क्या होती है, cash account debit to capital account, ठीक है। क्या बनेगी एंट्री, एंट्री बनेगी sir ji cash account debit to capital account. इस तरीके से इसकी जर्नल एंट्री बन जाएगी। अब आप कहोगे सर जी जर्नल एंट्री तो बनानी नहीं है, तो आप क्यों बना रहे हो? तो भैया हम इसलिए बना रहे हैं ताकि आपको बहुत अच्छे से समझा सके, ठीक है ना। हमारा काम है कि आप लोगों का कोई भी डाउट ना रहे, क्योंकि आप लोग ऑनलाइन क्लास में पढ़ रहे हो, यहाँ ऑफलाइन आपके सामने कोई टीचर तो है नहीं कि आप सवाल पूछोगे और तुरंत जवाब मिल जाए। तो इसीलिए मैं कोशिश ये करूंगा कि आपको इतना डीपली समझाऊं कि आपके मन में किसी तरह का कोई डाउट ना रहे, और रहता भी है तो आप टिप्पणियां कर दीजिएगा, आपको आपके सवालों का जवाब जरूर दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली एंट्री जो है हमारी क्या है, cash account debit to capital account, ये इसकी जनरल एंट्री बनेगी। लेकिन हमें जर्नल तो बनानी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको लेजर के अंदर पोस्ट कर देंगे, वो भी किसके लेजर के अंदर, कैश कॉलम में, यानी कि कैश के अकाउंट में। मैंने आप लोगों के लिए एक बेसिक फॉर्मेट बना लिया है पहले ही, ये बना हुआ है। सबसे पहले आपको ऊपर हेडिंग में क्या लिखना है कि आप किसका कैश अकाउंट बना रहे हो, तो हमने लिख दिया है in the books of Suresh, जो कि कहाँ का रहने वाला है, दिल्ली का रहने वाला है। नीचे लिख दिया है हमने cash book बना रहे हैं हम single column, ठीक है।
इसके बाद में जो बेसिक फॉर्मेट है आपका, डेट आएगा, पर्टिकुलर आएगी, जे एफ अमाउंट, ये डेबिट साइड के कॉलम हो जाएंगे, रिसिप्ट के जिसे बोलते हैं हम। ऑन द अदर एंड अगर हम बात करें बाकी के चार कॉलम की तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, ये क्रेडिट साइड के हो जाएंगे, यानी कि पेमेंट के column, date, particular, J F, amount. ऊपर हमने नोटेशन में लिख दिया है सी आर यानी कि ये क्रेडिट साइड है, और यहाँ हमने लिख दिया है डी आर यानी कि ये डेबिट साइड है। तो भैया अब पोस्टिंग कैसे की जाती है इसको भी देख लेते हैं। वैसे तो आप लोग एक्सपर्ट हो क्योंकि आप लेजर सीख करके फिर आए, आए हो इस चैप्टर पे, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ कि अगर हम कैश का अकाउंट बना रहे हैं तो उसके अंदर कैश का नाम नहीं लिखा जाता। कैश का नाम नहीं लिखा जाता तो क्या लिखा जाएगा सर जी? तो जिसकी वजह से कैश डेबिट या क्रेडिट हो रहा है वो वजह लिखी जाती है। तो इसके अंदर कैश अकाउंट डेबिट हो रहा है, लेकिन किसकी वजह से हो रहा है? ये हो रहा है कैपिटल अकाउंट की वजह से। तो हम लिख देंगे टू कैपिटल अकाउंट अस्सी हजार रुपए बस, ठीक है। क्या लिख देंगे? टू कैपिटल अकाउंट। टू वाली साइड ये होती है और बाय वाली साइड ये होती है, तो हम लिख देंगे टू कैपिटल अकाउंट अस्सी हजार रुपए। ये जो डेट थी, डेट थी हमारी 2019 अप्रैल फर्स्ट। तो इस तरीके से ये एंट्री आपकी क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। हमने बहुत अच्छे से पहली ट्रांजैक्शन पोस्ट कर दी है कैश अकाउंट के अंदर। अब देख लेते हैं अपनी सेकेंड एंट्री। सेकेंड एंट्री क्या है जी? थर्ड अप्रैल को क्या हुआ है, ही बॉट गुड्स पचास हजार रुपए, यानी कि इन्होंने माल खरीदा है पचास हजार रुपए का। यहां पे मैं इस बात को रोक करके एक बात आपको समझाना चाहता हूं। जो हम कैश कॉलम बनाते हैं, कैश कॉलम के अंदर केवल कैश की ही एंट्रीज आती हैं, इसके अलावा कोई क्रेडिट की एंट्री नहीं आने वाली, चाहे फिर वो सेल की हो, परचेज की हो, सेल रिटर्न हो, परचेज रिटर्न हो, व्हाटएवर कुछ भी हो, सिर्फ कैश की ही एंट्री को पोस्ट करेंगे, बाकी सबको इग्नोर मार देना, कह देना कि भाई हमारा आपसे कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है ना। तो इसके अंदर जितनी भी कैश की एंट्रीज होंगी सिर्फ हम उसी को ही पोस्ट करने वाले हैं कैश के कॉलम के अंदर। तो चलिए यहाँ पे माल खरीदा गया है पचास हजार रुपए से, तो माल खरीदा गया है तो इसकी जर्नल एंट्री क्या बनेगी बताओ? जर्नल एंट्री इसकी बनने वाली है जी परचेज अकाउंट डेबिट, क्योंकि माल खरीदा है आपने तो एंट्री क्या होगी, परचेज अकाउंट डेबिट हो जाएगा, और हम लिख देंगे टू कैश अकाउंट, ठीक है। इस तरीके से ये एंट्री हो जाएगी। जो अमाउंट है आपकी पचास हजार रुपए की है, फिफ्टी के लिख दिया हमने। इस तरीके से इसकी जनरल एंट्री बन जाएगी। मैंने शॉर्ट में बनाया है क्योंकि हमें जर्नल नहीं बनानी, हमें तो कैश का कॉलम बनाना है, लेकिन आपको समझाने के लिए बता रहा हूं मैं। तो कैश यहां पे क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है जी। क्रेडिट किससे हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है परचेज से। तो आगे इसके कुछ नहीं लिखा, लेकिन हम बाय मान के चलते हैं क्योंकि जर्नल एंट्री के अंदर बाय साइलेंट होता है, लेकिन जब इसकी पोस्टिंग करते हैं लेजर के अंदर तो ये दिखता है आपको वहां पर, ठीक है ना। तो बाय परचेज अकाउंट करके पचास हजार हम लिख देंगे, तो यहां क्या आ जाएगा, बाय परचेज अकाउंट कितना आ जाएगा, पचास हजार रुपये आ जाएगा जी। और जो ये एंट्री थी, ये एंट्री थी आपकी 2019 अप्रैल थर्ड। इस तरीके से ये सेकंड एंट्री में हम लोगों ने कंप्लीट कर दी है। अब देख लेते हैं अपनी थर्ड एंट्री। थर्ड एंट्री में क्या लिखा है, सोल्ड गुड्स फॉर कैश। भाई यहाँ पे माल बेचा गया है चालीस हजार रुपए का। चालीस हजार का जब माल जाएगा मेरे पास से तो मेरे पास क्या आ जाएगा, कैश आ जाएगा। यानी कि मैं एंट्री बनाऊंगा cash account debit to sale account. तो कैश मेरा क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है, किससे हो रहा है, टू सेल से। तो टू सेल करके हम कितना लिख देंगे, चालीस हजार रुपये लिख देंगे। यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू सेल अकाउंट करके मैं कितना लिख दूंगा, चालीस हजार रुपये लिख दूंगा। और इसकी डेट जो थी फाइव थी, फिफ्थ अप्रैल थी, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे फिफ्थ अप्रैल लिख देंगे, अप्रैल फिफ्थ। डेट डालने का तरीका यही होता है, पहले आप मंथ लिखेंगे एंड एंड देन उसके बाद उसकी डेट लिखेंगे। अब देख लीजिए नेक्स्ट एंट्री में क्या लिखा है, received cash from mister Manohar three thousand six hundred. यानी कि अब आपके मजे आ गए भैया, आपको मनोहर साहब ने छत्तीस सौ रुपये दे दिए हैं, कैश रिसीव कराया आपने, तो कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा, टू मनोहर हो जाएगा। तो टू मनोहर करके, टू मिस्टर मनोहर करके हम लिख देंगे छत्तीस सौ रुपये। To mister Manohar, to mister Manohar करके हम लिख देंगे छत्तीस सौ रुपये। इस तरीके से लिख देंगे। और जो डेट थी हमारी वो कितनी थी, सिक्स अप्रैल थी, तो हम यहाँ पे डाल देंगे अप्रैल सिक्स्थ। इस तरीके से ये एंट्री भी आपकी क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। नेक्स्ट देख लेते हैं, paid into bank thirty thousand rupees. यानी कि बैंक में आपने क्या कराया है, पैसा जमा कराया है, पेड कराया है बैंक को, तो बैंक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यानी कि बैंक अकाउंट क्या हो जाएगा जी, डेबिट हो जाएगा और टू कैश हो जाएगा, क्योंकि आप कैश ही तो पेड कर रहे हो। तो bank account debit to cash account, तो कैश क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, किससे हो रहा है, बाय बैंक से। तो बाय बैंक करके तीस हजार रुपये लिख देंगे, नौ अप्रैल की एंट्री है। चलिए बहुत अच्छी बात है। बाय बैंक अकाउंट हम कितना लिख देंगे, तीस हजार रुपये। और ये जो डेट थी ये थी अप्रैल नाइन, नौ अप्रैल की ये एंट्री थी हमारी, ये हमने पोस्ट कर दी है। अब देख लेते हैं paid cash to Hari Krishna, Hari Krishan इक्कीस सौ पचास रुपये, यानी कि इस बार हम पेमेंट कर रहे हैं हरि कृष्ण को इक्कीस सौ पचास रुपये की। तो इसकी जनरल एंट्री क्या बनेगी भाई, कैश तो हमारे पास से जाएगा ना, और जो रिसीवर है उसे डेबिट कर देंगे, तो हरि कृष्ण अकाउंट डेबिट हो जाएगा, टू कैश अकाउंट हो जाएगा। और जब इसे पोस्ट करेंगे तो कैश हमारे पास से जा रहा है, यानी कि क्रेडिट हो रहा है, तो बाय हरि कृष्ण करके लिखेंगे। मैं जनरल एंट्री बना रहा हूँ ओरली, आप लोग चाहो तो इसे लिख लेना। क्या बोला मैंने, Hari Krishan account debit to cash account, लेकिन कैश का नाम तो आएगा नहीं, तो क्या लिखेंगे, बाय हरि कृष्ण। बाय हरि कृष्ण करके इक्कीस सौ पचास लिख दो आप, बाय हरि कृष्ण अकाउंट इक्कीस सौ पचास रुपये। और जो डेट थी हमारी अप्रैल थर्टीन थी, ठीक है ना। इस तरीके से हमने इस एंट्री को भी क्या कर दी, पोस्ट कर दिया है। अब देख लेते हैं अपनी next entry, paid for stationery, यानी कि कोई स्टेशनरी का सामान था आपने खरीदा होगा, आपने उसके लिए पेमेंट कर दी टू हंड्रेड रुपीज़ की। तो पेमेंट कर दिए तो क्या हो जाएगा, स्टेशनरी अकाउंट डेबिट हो जाएगा, टू कैश अकाउंट हो जाएगा। तो यानी कि ये आपका खर्चा है तो ये कहाँ जाएगा, क्रेडिट में जाएगा। देखिए जितने भी खर्चे होते हैं जिसकी आप पेमेंट करते हो वो क्रेडिट साइड में जाने वाले हैं, और जो रिसिप्ट साइड होती है वो हमारी डेबिट साइड होती है, यानी कि जब भी आपको पैसा मिलेगा तो आप उसे रिसिप्ट साइड के अंदर लिख देंगे। बहुत ही ईजी है, रटने की जरूरत नहीं है। मैं जर्नल एंट्री इसीलिए बता रहा हूँ ताकि आप चीज़ों को रटो ना, समझो। तो इसीलिए यहाँ पे स्टेशनरी के लिए आप पेड कर रहे हो दो सौ रुपये, तो बाय स्टेशनरी करके दो सौ रुपये लिख देंगे हम। क्या लिख देंगे, बाय स्टेशनरी अकाउंट। यहाँ पे हम कितना लिख देंगे जी, टू हंड्रेड लिख देंगे। और जो डेट थी हमारी वो थी अप्रैल, एक बार मैं देख लेता हूँ गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। स्टेशनरी की डेट जो है वो सेवनटीन है, तो ठीक है, अप्रैल सेवनटीन हमने यहाँ पे लिख दिया है। आप लोग बहुत ध्यान देंगे डेट का भी और अमाउंट का भी, थोड़ी सी भी चूक नहीं होनी चाहिए, वरना आपका कैश का अकाउंट क्या हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट एंट्री है अट्ठारह अप्रैल की, पेड फॉर ऑफिस फर्नीचर, ठीक है, कितना अमाउंट है जी, थ्री थाउजेंड रुपीज़ है, यानी कि आपने फर्नीचर खरीदा है ऑफिस के लिए। तो फर्नीचर क्या होती है, एक फिक्स्ड एसेट्स होती है। तो आप एंट्री क्या बनाओगे जी, आप करोगे furniture account debit to cash account. आपके पास से कैश चला जाएगा, कैश क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, किससे हो रहा है, फर्नीचर से। तो हम लिख देंगे by furniture account, by furniture account तीन हजार रुपये लिख देंगे हम। क्या लिख देंगे, बाय फर्नीचर अकाउंट करके हम कितना लिख देंगे जी, तीन हजार रुपये लिख देंगे। और ये जो एंट्री थी ये अप्रैल एटीन की एंट्री थी। तो इस तरीके से हमने इसको भी पोस्ट कर दिया है, बहुत अच्छी बात है। देखते रहिए, समझते रहिए और डाउट हो तो पूछते रहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जवाब मिल जाएंगे आपको। नेक्स्ट एंट्री देखते हैं, received from mister Kailash Chand. बहुत बढ़िया, ये बड़ी खुशी की बात होती है जब हमें कैश मिलता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कैश रिसीव्ड हो रहा है अड़सठ सौ रुपये का, तो छः हज़ार आठ सौ रुपये हमें रिसीव्ड हुए, यानी कि कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा। और जो गिवर है वो एक नाम है, तो उसे क्या कर देंगे हम, क्रेडिट कर देंगे, यानी कि mister Kailash Chand. Journal entry क्या बनेगी, cash account debit to mister Kailash Chand. कितना हो जाएगा, अड़सठ सौ रुपये। तो चलिए लिख देते हैं। कैश अकाउंट क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है, किससे हो रहा है, टू मिस्टर कैलाश चंद अकाउंट, इस तरीके से लिख देंगे। और अमाउंट जो थी हमारी वो अड़सठ सौ रुपये की थी। और अगर हम डेट की बात करें तो डेट है हमारी ट्वेंटी वन, ठीक है, तो हम यहाँ लिख देंगे अप्रैल ट्वेंटी वन। इस तरीके से ये एंट्री भी आपकी क्या हो जाती है दोस्तों, कंप्लीट हो जाती है। ऑलमोस्ट हम करने ही वाले हैं इस क्वेश्चन को पूरा, बस आप पेशेंस बनाए रखिए, देखिए आपका आंसर एक बार में करेक्ट आने वाला है। अब नेक्स्ट एंट्री देख लेते हैं, पेड फॉर एडवर्टाइजिंग, यानी कि आपने कोई एडवर्टाइजमेंट करा होगा उसके लिए आपने पेमेंट कर दी एक हज़ार आठ रुपये की, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस अकाउंट डेबिट हो जाएगा टू कैश अकाउंट, क्योंकि आपने पेमेंट करी होगी। तो बाय एडवर्टाइजमेंट अकाउंट करके हम लिख देंगे एक हज़ार आठ रुपये, बाय एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा टू कैश अकाउंट। कितना था हमारा, एक हज़ार आठ रुपये था। डेट की बात करें तो डेट हमारी कितनी थी, ट्वेंटी टू, अप्रैल ट्वेंटी टू को ये ट्रांजैक्शन की गई थी। चलिए ये भी हमने कंप्लीट कर दिया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देख लेते हैं हम कितना है, परचेज्ड पोस्टेज स्टैम्प्स एट्टी रुपीज़, यानी कि आपने परचेज करा है जो स्टैम्प होती है ना ठप्पा लगाने वाली पोस्टेज स्टैम्प, वो खरीदा है अस्सी रुपये की, तो पोस्टेज स्टैम्प अकाउंट डेबिट हो जाएगा टू कैश अकाउंट हो जाएगा। तो बाय पोस्टेज स्टैम्प्स करके हम डेबिट कर देंगे इसे, क्रेडिट कर देंगे सॉरी, ठीक है। तो हम लिख देंगे बाय पोस्टेज स्टैम्प अकाउंट करके हम अस्सी रुपये लिख देंगे, ठीक है जी। और जो डेट थी हमारी वो कितनी थी, ट्वेंटी फाइव अप्रैल, तो अप्रैल ट्वेंटी फाइव। इस तरीके से ये एंट्री भी आपकी क्या हो जाती है दोस्तों, कंप्लीट हो जाती है। नेक्स्ट देख लेते हैं, पेड रेंट। भैया आपने किराया दे दिया किसी को, तो किराया दे दिया तो रेंट, रेंट जो होता है एक एक्सपेंस होता है, खर्चा होता है, तो खर्चों को डेबिट करते हैं नॉमिनल नेचर के कारण। तो हम लिखेंगे rent account debit to cash account. तो यानी कि कैश तो हमारे पास से क्रेडिट हो रहा है, जा रहा है, किसकी वजह से जा रहा है, रेंट की वजह से। तो बाय रेंट करके हम कितना लिख देंगे, ग्यारह सौ बीस रुपये बाय रेंट करके लिख देंगे हम, बाय रेंट अकाउंट कितना लिख देंगे, ग्यारह सौ बीस रुपये। और जो डेट थी आपकी अप्रैल ट्वेंटी एट की डेट थी, ठीक है जी, अप्रैल ट्वेंटी एट की डेट थी, ग्यारह सौ बीस रुपये की हमने पोस्टिंग कर दी है। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब बचती है आपकी एक लास्ट एंट्री, लास्ट एंट्री को भी हम कर लेंगे। अच्छा, इसमें एक अच्छी बात ये थी इस क्वेश्चन के अंदर कि कहीं भी कोई भी एंट्री क्रेडिट वाली नहीं थी, ना ही परचेज रिटर्न की थी, ना ही सेल रिटर्न की थी, सारी की सारी एंट्रीज दे रखी थी किस चीज़ की, कैश की दे रखी थी। तो इसीलिए सारी ही एंट्री पोस्ट कर दी गई है किसके अंदर, कैश कॉलम के अंदर, ठीक है ना। लेकिन अगर कोई भी क्रेडिट की ट्रांजैक्शन होती तो भैया उसे इग्नोर मार देना, आगे अभी सवालों में आने वाले हैं ऐसे क्वेश्चंस, ठीक है ना। ऐसी ट्रांजैक्शन आपको देखने को मिलेंगी जो कैश में नहीं होंगी, तो कैश में नहीं होंगी तो भैया उसे छोड़ देना, उसे उसके अंदर मत लिखना, ठीक है ना। चलिए लास्ट एंट्री पढ़ लेते हैं अपनी, पेड इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, यानी कि आपने बिजली का बिल दिया है या इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस जो भी थे वो दिए हैं आपने कितने, 150 यानी कि डेढ़ सौ रुपये दिए हैं। कितनी तारीख की है ये, 30 अप्रैल को। तो इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस जो है वो खर्चा है, तो नॉमिनल नेचर होने के कारण इसे भी हम क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस अकाउंट डेबिट हो जाएगा, टू कैश अकाउंट हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छी बात है, करते हैं इसकी पोस्टिंग। तो ये खर्चा है तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पे, by electricity charges, by electricity charges account, आप पूरा लिख लेना, ठीक है ना। अमाउंट जो था वो हमारा कितना था, अमाउंट था हमारा वन फिफ्टी रुपये का, और अप्रैल थर्टी की ये ट्रांजैक्शन थी। तो इस तरीके से हमने जितनी भी ट्रांजैक्शन थी वो सारी पोस्ट कर दी है किसके अंदर, कैश अकाउंट के अंदर। लेकिन अभी हमें ये नहीं पता लग रहा है कि कैश इन हैंड मेरे पास कितना है, मैं फ़ायदे में रहा या नुकसान में रहा। कभी-कभी उल्टा भी हो जाता है, ठीक है ना, नेगेटिव बैलेंस आ जाएगा। लेकिन अब देख लेते हैं इस सवाल का क्या हल है। तो चलिए मैंने थोड़ी सी लाइन एक्सटेंड कर दी है, बढ़ा दी है। अब इसकी टोटलिंग की बात आती है। सबसे पहले आपको क्या करना होगा इस सवाल के अंदर, आप डेबिट साइड को टोटल कर लो कितना हो रहा है, और उसके बाद देख लो क्रेडिट साइड का टोटल कितना हो रहा है। दोनों को रफ में लिख लेना जैसे मैंने लिखा हुआ है। मैंने जब टोटल करा इसका तो ये आया था आपका एक लाख तीस हज़ार चार सौ, दिख रहा होगा आपको कितना आ रहा है, एक लाख तीस हज़ार चार सौ डेबिट साइड था। और जब मैंने क्रेडिट साइड का टोटल करा है तो क्रेडिट साइड का टोटल आ रहा है मेरा कितना, eighty seven thousand seven hundred eight, ठीक है, यानी कि सतासी हज़ार सात सौ आठ। तो आप ये बताओ कि डेबिट साइड ज़्यादा है या क्रेडिट साइड ज़्यादा है। तो ऑलमोस्ट ये देखने में पता लग ही रहा है, सीधी सी बात है, एक लाख तीस हज़ार चार सौ ज़्यादा है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, जो ज़्यादा अमाउंट होता है उसको बोथ साइड लिख देते हैं, यानी कि एक लाख तीस हज़ार चार सौ, एक लाख तीस हज़ार चार सौ हम यहाँ भी लिख देंगे और एक लाख तीस हज़ार चार सौ हम यहाँ भी लिख देंगे। अब आपके मन में सवाल होगा कि सर जी दोनों साइड क्यों लिखा है? भाई डेबिट साइड का ठीक है एक लाख तीस हज़ार चार सौ आ रहा है, लेकिन वहाँ आपने क्यों लिखा? तो वहाँ यूँ लिखा क्योंकि ये नियम है, जैसे आपका तराजू होता है उसे बराबर करना होता है, इक्वल करना होता है, उसी तरीके से अकाउंटेंसी के अंदर डेबिट और क्रेडिट साइड हमेशा क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। तो इसीलिए हमने क्रेडिट साइड और डेबिट साइड दोनों बराबर लिख दिया। लेकिन ये तो हमारा इतना नहीं आ रहा था, तो फिर क्यों लिखा पूरा? तो पूरा करने के लिए हमें यहाँ कुछ सम ऑफ अमाउंट लिखनी पड़ेगी। वो क्या होगी, वो सब्ट्रैक्ट करने के बाद पता लगेगा आपको। चलिए करते हैं सब्ट्रैक्शन। तो ये जो हमारा आया बयालीस हज़ार छः सौ बानवे, बयालीस हज़ार छः सौ बानवे, ये जो बैलेंस निकल करके आया है, मैं इसे दूसरे कलर से लिख देता हूँ क्योंकि यही हमारा क्या है, आंसर है, बयालीस हज़ार छः सौ बानवे।
यहाँ बचेगा।
हमारा जो आया है बयालीस हज़ार छः सौ बानवे आया है सब्ट्रैक्ट करने के बाद, यानी कि इस क्रेडिट साइड में जब हम बयालीस हज़ार छः सौ बानवे रुपये जोड़ेंगे तब जाकर के हमारा आएगा एक लाख तीस हज़ार चार सौ। और ये जो बयालीस हज़ार छः सौ बानवे आया है यही आपका आंसर होगा, यही क्लोजिंग बैलेंस होता है। यानी कि हम यहाँ पे लिख देंगे बाय बैलेंस सीडी, तो इसको हम लिख देंगे बाय बैलेंस सीडी, ठीक है। बाय बैलेंस सीडी का मतलब क्या होता है, ये एक नोटेशन होती है कि हम बता रहे हैं कि ये जो बैलेंस आया है हमारा एंड ऑफ द मंथ का बैलेंस हमारा बयालीस छः सौ बानवे रुपये है। और सीडी का मतलब होता है कैरी डाउन, यानी कि नेक्स्ट मंथ जब हम बनाएंगे अप्रैल के बाद क्या आता है, मई आता है, तो मई के अंदर यही बैलेंस आपको क्या दिखेगा, ओपनिंग बैलेंस दिखेगा, जिसको आपको शो कराना भी पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है ना। थोड़ी सी लाइन हम लोग और एक्सटेंड कर देते हैं और यहाँ पे लिख देंगे 2019 मई फर्स्ट। तो मई फर्स्ट को ये बैलेंस दिखेगा आपको किस नाम से, टू बैलेंस बीडी, यानी कि जो ओपनिंग बैलेंस होता है दोस्तों उसे हम बीडी से शो कराते हैं और जो क्लोजिंग बैलेंस होता है उसे हम सीडी से शो कराते हैं। तो यहाँ पे जो अमाउंट आ जाएगा कितना आ जाएगा, बयालीस छः सौ बानवे। तो इस तरीके से ये आपका क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हो जाता है। आप इसे टेली कर लेना, आंसर बिल्कुल परफेक्ट होगा।